सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले मिलते रहे।
हेलो फ्रेंड्स, 93 नंबर के वीडियो में दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का जो हमारा क्लास है वो है क्लास नंबर 11 और आज से हम जो HMC और VMC का प्रोग्रामिंग है उसको शुरुआत करने वाले हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है सबसे इंपॉर्टेंट G90 और G91 का डिफरेंस। ओके, तो ये जो दो कोड है G90, G91 में, इस, इस दो कोड्स में HMC और VMC का प्रोग्रामिंग और टर्निंग का भी लिखा जाता है और हर तरीके का जो मशीन्स है उसमें यही जो एब्सोल्यूट कमांड और इंक्रीमेंटल कमांड है इसका यूज़ होता है। ओके, तो कौन सा इससे बेटर है, ओके, दोनों में से कौन सा बेटर है वो इसके बारे में हम आज देखेंगे। तो इसके बाद में जो भी क्लासेस आएंगे, जो भी जो भी वीडियोस आएंगे वो सारे के सारे प्रोग्रामिंग के ऊपर रहेंगे। मैं अब ऑपरेटिंग के वीडियोस ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ पिछले दस वीडियोज़ में, और जो टूलिंग वगैरह के वीडियो थे मैंने वो स्किप कर दिए हैं। ओके, मुझे लगा कि वो इतने इंपॉर्टेंट शायद आपके लिए नहीं है क्योंकि उसके जो व्यूअर्स है वो नहीं थे इतने ज़्यादा, तो मैंने उसको स्किप कर दिया। तो मैं आप यहाँ पे जो भी कैन साइकिल्स है, बाद में जी कोड्स है, एम कोड्स है और सारा का सारा मैक्रो प्रोग्रामिंग है वो यहाँ पे कवर कर रहा हूँ। ओके, तो आज के टॉपिक में G90 और G91, तो जैसे कि आपको पता ही है, तो हम एक कंपोनेंट है, ओके, कोई भी एक कंपोनेंट है उसके ऊपर हम एक वर्क ऑफसेट लेते हैं, जैसे कि हमने पिछले वीडियो में देखा था। तो एक वर्क ऑफसेट का आपका ये पॉइंट होता है, ठीक है। चलो मान के चलो इसको G fifty four, G fifty four, यहाँ पे एक्स वाई और जेड जब भी हम पढ़ाते हैं एक CNC programming तो उसे पहले एक्स वाई में पढ़ाते हैं, मतलब एक्स वाई के कोऑर्डिनेट समझ में आना चाहिए, उसके बाद में जेड को ऐड करते हैं ताकि बिगिनर्स को समझने के लिए आसानी हो। तो, तो ये जो ग्राफ है ये ग्राफ भी बिगिनर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से आ, लिया गया है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे एक पॉइंट नंबर ए है और एक पॉइंट नंबर बी है। इसके कुछ डिस्टेंस है, पॉइंट ए एक्स में ट्वेंटी, वाई में ट्वेंटी और पॉइंट बी एक्स में सिक्सटी और वाई में सिक्सटी, इस तरीके से है। और यहाँ पे हमारा वर्क पीस ज़ीरो है। हमेशा ये जो रहता है ये हमारा मशीन ज़ीरो जहाँ कहीं भी हो, ओके, मशीन ज़ीरो अपना एक मशीन का ज़ीरो होता है, वो कहीं भी रह सकता है according to machine manufacturing. Okay, तो मैन्युफैक्चरर डिसाइड करता है कि उसका मशीन ज़ीरो कहाँ होता है। ओके, तो उससे आपको कोई ज़्यादा मतलब नहीं रहता। जब आप मशीन रेफरेंस करते हैं तो जहाँ पे एक्सिस जाते हैं होम पे तो उसे मशीन रेफरेंस कहा जाता है, ठीक है। मशीन रेफरेंस से आपने एज फाइंडर या प्रोब से आपका जो एज है पार्ट का वो आपने फाइंड आउट कर लिया, ठीक है। अब आपको पॉइंट ए से पॉइंट बी तक प्रोग्रामिंग की लाइंस लिखनी है, एकदम सिंपल है। ओके, तो सिंपल इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि जो बिगिनर्स वीडियो देखेंगे उनके लिए भी इजी हो जाएगा।
G90 Absolute command का मीनिंग क्या होता है इसको सबसे पहले समझते हैं। तो G90 Absolute command मतलब जहाँ पे आपका वर्क पीस ज़ीरो है, ओके, यहाँ पे समझ लो वर्क पीस ज़ीरो है, तो सारे कोऑर्डिनेट मतलब ए के पॉइंट और बी के पॉइंट, ये सारे कोऑर्डिनेट यहीं से कैलकुलेट होंगे। जब भी आप प्रोग्रामिंग करेंगे तो जैसे कि आप मैंने यहाँ पे दिखा है एब्सोल्यूट, तो यहाँ पे G90 कोड है एब्सोल्यूट कमांड। बाद में यहाँ पे जी ज़ीरो वन वगैरह ऐड कर सकते हैं क्योंकि हमें लीनियर मोशन में जाना है या ज़ीरो ज़ीरो में जाना है, वो बात की बात है, ओके। तो वो नेक्स्ट में लेंगे हम। तो यहाँ पे हम सिर्फ कोऑर्डिनेट और ये G90 और G91 को समझ रहे हैं, ठीक है। तो ए पॉइंट है, ए पॉइंट से आप देख सकते हैं यहाँ पे एक्स सिक्सटी वाई सिक्सटी, हम यहाँ पे खड़े हैं पहले ही, ओके। फर्स्ट पॉइंट हमारा ये है एक्स, एक्स ट्वेंटी वाई ट्वेंटी, तो ये फर्स्ट पॉइंट है। और सेकंड पॉइंट जो है हमारा ये है एक्स सिक्सटी और वाई सिक्सटी। अब ये क्यों, ओके, तो यहाँ से ये ट्वेंटी ट्वेंटी है, ओके। तो पहला पॉइंट हो गया आपका एक्स ट्वेंटी वाई ट्वेंटी, जो मैंने यहाँ पे नहीं लिखा है क्योंकि हम यहीं पे खड़े हैं। अब यहाँ से हमें यहाँ पे जाना है, ए टू बी जाना है, तो हम लिखेंगे G ninety X sixty, sixty मतलब यहीं से सिक्सटी, ओके, एक्स में सिक्स सिक्सटी और वाई में भी सिक्सटी, मतलब साठ और साठ। तो बी पॉइंट, तो ये दोनों जो पॉइंट है ए एंड बी, ये यही से कैलकुलेट किए हैं, ओके। तो यहाँ पे जितने भी पॉइंट रहेंगे आपके, आपका जो कंपोनेंट है उसके, वो सारे के सारे एक पॉइंट से कैलकुलेट होंगे, ओके, यही से कैलकुलेट होंगे। आपके जो ड्राइंग्स रहते हैं हमेशा वो इसी तरीके से रहते हैं, एक ही पॉइंट से सारे डायमेंशंस दिए रहते हैं ताकि प्रोग्रामिंग जो करता है उसके लिए आसान हो, ठीक है। तो ये हो गया आपका एब्सोल्यूट प्रोग्रामिंग। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा। यहाँ पे दो ही पॉइंट है, लेकिन जैसे जैसे आपके ड्रिल्स हो होल रहते हैं, बाद में मिलिंग पाथ रहती है, ये सारे के सारे पॉइंट एक पॉइंट से ही कैलकुलेट होते हैं इनके सारे कोऑर्डिनेट, ओके। एक्स वाई और जेड बी जो मैंने यहाँ पे नहीं लिया है, ठीक है, तो मैंने यहाँ पे एक्स वाई ही लिया है। अगर आप इंक्रीमेंटल की बात करें तो मैं यहाँ पे खड़ा हूँ ए पे, एक्स ट्वेंटी वाई ट्वेंटी पे, और मुझे यहाँ से ए से बी जाना है और मुझे इंक्रीमेंटल में मतलब G91 में प्रोग्राम लिखना है। तो मैं क्या करूँगा, G91 यहाँ पे देखो एक्स फोर्टी वाई फोर्टी, अब मैं यहाँ पे हूँ, ओके, यहाँ से ये पॉइंट एक्स में कितना है सिक्सटी, ओके, मतलब यहाँ पे मैं बीस पे खड़ा हूँ, बीस सिक्सटी, सिक्सटी माइनस बीस फोर्टी, ओके, और same A to B Y में बीस सिक्सटी, इन दोनों का जो अंतर है वो है फोर्टी, इसलिए मैंने क्या लिखा है एक्स फोर्टी वाई फोर्टी। मतलब इसका मतलब जहाँ पे आप खड़े हैं, जिस पॉइंट पे आप खड़े हैं वहां से उसके कोऑर्डिनेट कितने दूरी पर है, ओके।
ये मैटर नहीं करता कि आपका वर्क पीस कोऑर्डिनेट ज़ीरो कहाँ पे है, ओके। G91 में ये G54 work piece coordinate जो सेंटर रहता है, कोऑर्डिनेट्स रहते हैं, वो मैटर नहीं करते हैं। जहाँ पर भी आप खड़े रहो वहाँ से उसकी दूरी कितनी है वो आपको यहाँ पे ब्लॉक में देनी होती है, ठीक है। तो ये तो सिंपल ए टू बी दो पॉइंट का हो गया, लेकिन जैसे ही कॉम्प्लेक्स प्रोग्रामिंग में आप जाएंगे तो इंक्रीमेंटल प्रोग्रामिंग यूज़ करना आ, मतलब आपको बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन है इसमें, और ये इंक्रीमेंटल प्रोग्रामिंग यूज़ नहीं होता है ज़्यादातर, ठीक है। कुछ मामलों में यूज़ होता है, ओके, लेकिन वो भी कैम सॉफ्टवेयर के थ्रू अगर आप यूज़ करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा बेटर है absolute command, okay, G90 absolute command, और हर इंडस्ट्री में G90 का ही ज़्यादातर यूज़ होता है, ठीक है। तो आप इस बात को ध्यान में रख के चलो कि G90 Absolute command का ही ज़्यादातर यूज़ होता है, ओके ओके। एक और बात आपको बतानी रहेगी, G91 में जो इंक्रीमेंटल कमांड होता है, ओके, तो यहाँ पे अगर आप खड़े हैं, ओके, यहाँ पे अगर आप खड़े हैं तो x plus, okay, y plus, x minus, y minus, तो यहाँ पे अगर आप खड़े हैं, ओके, तो ये यहाँ यहाँ से भी x प्लस x माइनस, तो इंक्रीमेंटल में जहाँ पे आप खड़े हैं वहाँ से ये जो ग्राफ है इसको आपको फॉलो करना है जब भी आप कोऑर्डिनेट देंगे। जैसे मैंने यहाँ पे x प्लस फोर्टी लिखा है, y प्लस फोर्टी लिखा है, तो ये इसके हिसाब से रहता है। जहाँ पे आप खड़े हैं, मान लो यहाँ पे है आप, तो आपको यहाँ पे ये इमेजिन करना है, ओके, यहाँ से इधर अगर जाना है आगे तो आपको x प्लस करना पड़ेगा, यहाँ से आगे जाना है प्लस करना पड़ेगा, नीचे आना है माइनस माइनस, ठीक है। तो इंक्रीमेंटल में आपको इस बातों का ध्यान रखना पड़ता है, ओके। लेकिन अगर आप G90 की बात करें तो यहाँ पे अगर आप खड़े हैं यहाँ पे, ओके, समझ लो आप यहाँ पे खड़े हैं, यहाँ से आपको यहाँ पे आना है, तो आपको सिंपली x20 y20 देना है, ठीक है। आपको कोई ये जो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम है उसको देखने की ज़रूरत नहीं है, ओके। तो ये इसका बेनिफिट है एब्सोल्यूट प्रोग्रामिंग का। तो इसको डायरेक्ट यहाँ से जो कैलकुलेशन के कोऑर्डिनेट्स है वो आपको डायरेक्टली आप वहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं और आपका प्रोग्राम आसानी से बना सकते हैं। तो मेरे ख्याल से आपको G90 G91 का फ़र्क आस, आसानी से समझ में आ गया होगा। और नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियोस में हम सारे जी कोड का पहले ओवरव्यू लेंगे, ओके, और वन बाय वन सारे जी कोड्स जैसे सर्कुलर इंटरपोलेशन हो गया, बाद में कटर रेडियस कंपनसेशन हो गया, बाद में आपके मिलिंग के प्रोग्राम्स हो गए, कैन साइकिल्स हो गए ड्रिलिंग के, ओके, तो वो सारे टैपिंग साइकिल्स और थ्रेडिंग्स वगैरह उसको वन बाय वन कवर करेंगे। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, थैंक यू वेरी मच.